आज हम सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ मूवी एंड राजनीती की बात करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं जिन में कोई बुराई नहीं है पर फैमिली ड्रामा के विक्टिम होगे महाबारत में दो फैमिलीज थी नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है बंटी और आप सुपका स्वागत है दोस्तों मेरी ट्यूब चैनल पे तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक्सिदेंटल प्राइम मिनिस्टर जी हां दोस्तों यह फिलम बहुती अच्छी राजनीती प्राधारित मूवी होने वाली है दो दोस्तों इस फिलम में डॉक्टर मनमोहन को बहुत ही अच्छी तरह से कोपी किया है उनकी आवाज को उनकी वेस्भूसा को उनकी चार्ल ढाल को और उनकी एक्टिंग को जी हां दोस्तों आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों इस फिलम में उनका भी रॉल काफी शानादार होने वाला है दोस्तों और ऑरजून मातुर ने इस फिलम में दोस्तों राहुल गंदी योनि सोनिया गंदी के बेटे का करदार निवाया है जो कि राजनिती में अभी थ़ड़े कच्छे खिलाडी लगते हैं मेरे को तो दोस् जो की काफी अच्छी कलाकारा हैं जो विदेशी कलाकारा हैं दोस्तो इसमें बहुत अच्छा किरदार निवाया है और ट्रेलर देख के आप समझ सकते हैं कि सोनिया गांदी ने किस तरह मनमोहन सिंग को प्रदान मंतरी पद के लिए चुना था दोस्तो और इस फिल्म में डोक्टर मनमोहन को अपनी शपत लेते हुए भी दिखाया गया है दोस्तो जो कि डोक्टर मनमोहन का किरदार अनुपम खहर जी निवारें दोस्तो इस फिल्म में टोटल की टोटल राजनीती ने जराने वाली है दोस्तो इस फिल्म में अक्से खन्ना बहुती अच्छा शानदार किरदार निवार रहे हैं जो कि पोलिटिकल कॉमेंटेटर है जी है दोस्तो संजे वेरा के नाम से वो कॉमेंटेटर है दोस्तो और वो सभी राजनितिक्यों की पॉल खोलते हैं अपने कमेंटेटर के हिसाफ जे पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं दोस्तो आप इस फिलम को देखना ही बहुत ही इंट्रेस्टिंग बनने वाली है इस पे कॉंग्रेस का वार बहुत ही शांदार देखने को मिल सकता है दोस्तो देश की विकास के लिए हमको नूकली एनरजी चाहिए ये पार्टी को एकसेप्टबल नहीं है ये नूकली जब बात आती है नूकलीर एनरजी की जी हां दोस्तो तो वो सोन्या गांधी को मंजूर नहीं था दोस्तो यहने उनकी पार्टी को मंजूर नहीं था कि भारत के पा आए गया जी हां दोस्तो इसमें कोंग्रेस की पॉल खोली जा रही है इस फिल्म में और इस मूवी वर कॉंग्रेसियों ने रोक भी लगाई है जब बात आई दोस्तो भरत पाकिस्तान के समझते की तो सुनिया गादी ने डौक्टर मरहुन जिंग को बोला कि समझता अगर हम ही कर लेंगे तो आने वाले जो प्राइम मिनिस्टर रह वो क्या करेंगे दोस्तो इनको दोस्तो कश्मीर समझ्या का हल नहीं ढूंट रहना था इनने तो सिर्फ राजनिती और राजनिती से मतलब था दोस्तो क्योंकि कांग्रेस जो थी है पूरी दिल्ली के दरबार में एक ही तो कबर थी कि डॉक्टर साब को कुर्सी से कब आटाएंगे और कब बाटी राहुल जी का अभिशेक करेगी डॉक्टर मनमौन सिंग को परधान मंतरी बनाने के बाद सोनिया गांदी ने सोचा कि अपना बेटा राहुल तो रही गया इसके लिए उन्होंने दोस्तो मनमौन सिंग को कुर्सी से हटाने के लिए खूब प्रियास किये लेकिन दोस्तो वो हट नहीं पाए और नहीं उनके बेटे राहुल गांदी अभी तक परधान मंतरी बन पाए और जब सोनिया गांदी ने दोस्तों डॉक्टर मनमोन सिंको गुटने टेकने पर मजबूर कर दिया तब उन्होंने बोला कि अभी एक दम से ये सब कुछ नहीं हो सकता राहूल टेक ओवर नहीं कर सकता देखें दोस्तों सोनिया गांदी इसमें किनी गंदी राजनीती करती भी नजर आ रही हैं वो सिर्फ अपने बेटे और बेटी और खुद के भविश्या को सोच रही है ना कि देश के भविश्या को तो दोस्तों इस फिल्म पर कॉंग्रेस की पार्टी ने भी रोक बेन लगा से इसको सेंसर बोर्ड से सेंसर सेटिफिकेट मिला है ट्रेलर का भी और फिल्म का भी उसके बाद ही हमने कोई भी पबलिसिटी शुरू की है ऑफिशल तरीके से तो उनको बोलने दीजे अगर वो सोचते हैं कि उनकी जो संस्था या उनकी पुलिटिकल पार्टी है वो सेंसर स इतने सालों में क्या किया दोस्तो आप ये फिल्म जाके जरूर देखना दोस्तो मुझे कमेंट करके बताना है मुवी आपको कैसे लगी दोस्तो मेरा चैनल सिब्सक्राइब कर दीजे और बैल आइकन प्रेस कर दीजे दोस्तो तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में